मार्टिन लूथर किंग अमेरिका के एक पादरी, एक्टिविस्ट, आंदोलनकारी एवं अमेरिकी नागरिक अधिकारों के संधर्ष के प्रमुख लीडर थे। इनको अमेरिका का गांधी भी कहा जाता है। इनहीं के प्रयत्नों से अमेरिका में नागरिक अधिकारों के ख्षेत्र में प्रक्ती हुई इसलिए आज उन्हें मानव अधिकारों के प्रतीक के रूप में भी देखा जाता है इन्होंने रंगभेद को समाप्त करने में भी महत्वकूर्ण योगदान दिया तो आएए आज हम मार्टिन लूथर किंग के प्रेणादायक विचारों को जानते हैं यदि आप उर नहीं सकते हो तो दोडो यदि दोड नहीं सकते हो तो चलो यदि चल भी नहीं सकते हो तो रेंगो लेकिन हमेशा आगे बढ़ते रहो अंधेरा कभी भी अंधेरे को दूर नहीं कर सकता, केवल प्रकाश ही अंधेरे को दूर कर सकता है इसी प्रकार नफरत से नफरत दूर नहीं कर सकते हैं, केवल प्रेम ही नफरत को दूर कर सकता है आशा करना अच्छी बात है लेकिन उस पर निर्भर रहना नहीं क्योंकि आशा खुद परिश्रम पर निर्भर रहती है हमें भाईयों की तरह मिलकर रहना सीखना पड़ेगा वरना मूर्खों की तरह लड़कर सभी बर्बाद हो जाएंगे प्यार ही एक ऐसा बल है जो शत्रु को भी मित्र बना देता है मैंने प्यार के साथ जुड़ने का निर्णे लिया है क्योंकि नफरत का भार बहुत ज्यादा होता है जिसे उठाया नहीं जा सकता है हमने चिडियों से हवा में उरना सीखा हमने मचलियों से पानी में तैरना सीखा लेकिन हम अभी तक प्रित्वी पर भाई भनों की तरह रहना नहीं सीख सके विश्वास किसी भी कार्य की पहली सीधी है जदी इनसान ऐसा लक्ष्य न ढूंड पाए जिसके लिए वह मर सकता है तो वह जिन्दा रहने के लायक नहीं शांती की कीमत हीरा चांदी और सोने से भी ज्यादा होती है सही काम को करने के लिए समय हर क्षण सही होता है मनुष्य अपना अहंकार त्याग कर ही उपर उठ सकता है क्योंकि अहंकार में सिर्फ सोच पूँची रहती है किन्तु चरित्र का पतन होता जाता है नैतिक्ता से प्रतिष्ठा मिलती है और प्रतिष्ठा से यश कीर्ती तथा गौरव स्वय चारों दिशाओं में फैल जाते हैं बिना प्रयास के किसी भी कार्य में सफलता पाना अत्यंत कठिन होता है नैतिक्ता वो अस्त्र है जो चरित्र को उजवल बनाते हुए प्रतिष्ठा ही प्रतान करता है समय बहुत तेज है इसलिए इसके साथ चलने वाले ही यहां सफल होते हैं और विप्रीत दिशा में जाने वाले अपने विनाश को ही आमंत्रिक करते हैं सो सफल विचार बनाने से अच्छा एक सफल विचार को गती देना है यही सफलता का मूल मंत्र है जिसमें ख्षमा करने की शक्ती नहीं होती है उसमें प्रेम करने की भी शक्ती नहीं होती है किसी भी जगय हो रहा अन्याय हर स्थान पर न्याय के लिए खत्रा है आख के बदले आख के प्राचीन सिधान से तो एक दिन सभी अंधे हो जाएंगे पतनी को चाहिए कि पती घर लोटने पर खुश हो और पती को चाहिए कि पतनी को उसके घर से निकलने पर दुख हो ऐसे ही और भी वीडियो देखने के लिए चेनल को जरूर सब्सक्राइब करें धन्यवाद